आज की इस वीडियो में हम बात करना वाल है कि Redmi Note 8 डवाइस में एक new software update मिलना start हो चुका है MIUI 12.0.1.0 का यह update कल भी एक बार देखने के लिए मिला था और आप लोग को मालूम होगा तो जब सहली बार update देखने के लिए मिलता है तो फिर से Redmi Note 8 डवाइस में फिर से आज एक बा update देखने के लिए मिला है जिसका बर्जान है MIUI 12.0.1.0 का आप लोग को मालूम होगा कि यह update में साथ में Android 11 का भी update देखने के लिए मिल जाता है जिस update का फाइल से यहाँ पे 2.2GB देखने के लिए मिला है अब नीचे comment section में जरूर बताना अगर आपने Redmi Note 8 डवाइस के यू थोरा सा active रहना setting and software update पे क्लिक करके update को जरूर चेक करते हैं क्योंकि आप लोग को मालूम होगा कि update देखने के लिए मिलता है वो गाइस कई सारे batches में देखने के लिए मिलता है उसमें से भी update एप्रॉक्स वन आवर के लिए देखने के लिए मिलता है इसी वैसे आप थोरा चेल्ज लोग देखने के लिए मिला है तो वाइस अदर्स में चेल्जस देखने के लिए मिला है वह आप्तिमाइस system performance, improved system security and stability यहां पर optimize कर दिया है system performance को यहांनि कि आपकी device के security patch को और भी ज्यादा enhance कर दिया गया है लेकिन यहां पर रेद्मी नोटे डवाइस में MIUI 12.0,0. 1.0 का अप्डेट देखने के लिए मिला है तो इस अप्डेट में आप लोगों को Android 11 अभी अप्डेट देखने के लिए मिल जाता है तो आप यहां पूरा सा एक्टिव आना सेटिंग अप्डेट पर क्लिक करके अप्डेट को जरूर चेक कर दिया आना क्योंकि आज भी कु अप्डेट के साथ आपके डवाइस का परफॉर्मेंस कैसा है वैसे जिन यूजर्स को देखने के लिए नहीं प्रॉक्स वन विक के अंदर अप्डेट मिलना हो जाएगा सभी यूजर्स के लिए है तो इस प्लान में अभी के लिए इतना ही जपी रेदमी नोटेट होगा तो आप लोग को इनफॉर्म कर दूंगा इसी चैनल पर नीव वीडियो के करें सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेर नाटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करना है तो इस फिराग में अभी के लिए इतना ही आई होट कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जोर कर देना और हाँ इस वीडियो के वारे में आपका क्या उपीनिन है नीचे कॉमेंट सेक्षन में ज़रूर मेंचन करना तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में